नमस्कार मैं हूँ बिन्य पाठक एवी डियूस में आपका स्वागत है आई देखते हैं देश दुनिया तता समाजिक जगत राजनीर तता अपराज जगत की खाश खाव आप जिन तस्वीरों को अपनी आँखों से देख रहे हैं वह तस्वीरे हैं प्रेमी प्रेमका के चोड़े की जो अब पुलिस की मदद से पति पतनी हो चुके हैं लेकिन कुछ समय पूर्ब तक इस्थिती कुछ और थी क्या थी हम आपको पूरी तफसीस से बताते हैं पीली भी थाना हजारा छेत्र के गाउं में प्रेमका की परजनों ने प्रेमी को अपने घर में बंदक बना कर जम कर पीटा था सुचना पर पुलिस ने प्रेमी को छोड़ाया और प्रेमी प्रेमका को थानी लेकर पहुँचे जा दोनों की रजामंदी के चलते थाना परिशर में ही दोनों की शादी करा दी गई गाउर दलबो प्रेमी के परजनों की माने तो थाना अजारा छेत्र के गाउं असोक नगर के रहने वाले नितिन उर्फ आक्रोस पाटिल का उसके गाउं की रहने वाली रीमा उर्फ सर्था से लंबे समय से प्रेम प्रशंग चल लाँ था प्रेमका के परजनों को जब इस बात की जानकारी हुई तो उन्होंने प्रेमी से मिलने पर रोक लगानी चाहें लेकिन दोनों लोग नहीं माने मंगलवार देर रात तक प्रेमका के परजनों ने प्रिपलान कर लड़की से फोन करवा कर बाचीत के लिए उसे अपने घर बु पिटाई की आप देख सकते हैं लड़का जम कर पिटाई की कारण बुरी तरह से घायल हो गया इसकी सूचना जैसे ही पुलिस को लगी पुलिस ने मौके पर पहुँच कर बंदक लड़के को छुड़ाया हमारे गाउं की रिमा उससे मैं मुदफ साधि करना चाहता था मैं दून की घर पर बुलाई उसके घर वाले भी ते घर वाला हो बुल आई उससे फोन करके लिगर जब हम घर गया उससे बात चितो रिख उना ब्ल्tez सी ओना उनने दोने वह दोनों लोगा उनुंके दोनों जानके उसके बाद से बिर मेडकी रेखा है कि वाथ का हजा कि मारा कुम पर भाद शीम करते मेंल है आ। है इसमें पना में हमें सुथ कर देंगे। जब वह भर पे तो मारने लगे, जब मारने लगे तो हम बचा हैं, तो हमें भी मारे, फिर बाद में पूलिस आ गई, फोन होगा तो पूलिस आ गई, फिर फूलिस वाले लेकर चले गई थाने में, फिर वही पे हम लोग दोनों लोग के साधी हो गया, हम लोग अब इनके साथ पुलिस ने लड़कियों और लड़की के परजनों को लेकर थाने में पहुँच गई पुलिस अधिक्षक से मिले और कारवाई की मांग की पुलिस अधिक्षक में प्रेमका के परजनों के खिलाब मुकदमा दर्ज करने के आदेश दे दिये है एवी न्यूज के लिए पिलिवी सिप्रियंग पाठक की रिपोर्ट एवी न्यूज में ख़बरों का सफर नामा करते हैं समाब गिने पाठक को दीजे इजाज़त हम फिर मिलते हैं नई खबरों नए सफर के साथ